तो, तो आज की इस वीडियो में हम current affairs वो आधुनिक इतिहास के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि दोस्तों एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया है। दोस्तों प्रदूषण नियंत्रण दिवस प्रदूषण से बढ़ती समस्याओं से लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है दोस्तों, 2-3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस त्रासदी हुई थी दोस्तों, जिसमें दोस्तों कई हजार लोगों की जानें चली गई थी। इसलिए दोस्तों 2 दिसंबर को ही राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस दिवस मनाया जाता है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो आपको याद रखना दोस्तों, भोपाल गैस त्रासदी में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किसी डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार दिया गया है? तो दोस्तों डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार बी प्रवीण राव को दिया गया है। दोस्तों यह पुरस्कार हर 2 वर्ष पे दिया जाता है और दोस्तों इस पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए नगद इनाम और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लंदन की ई आई यू के अनुसार विश्व के सबसे महंगे शहरों की सूची में कौन सा शहर प्रथम स्थान पे है? तो दोस्तों ई आई यू यानी कि दोस्तों इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, तो दोस्तों इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार तेल अवीव महंगे शहरों की सूची में प्रथम स्थान पे है और दोस्तों पेरिस और सिंगापुर दूसरे स्थान पे हैं और दोस्तों न्यूयॉर्क का छठा स्थान है इसमें। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों भारतीय पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष संबित पात्रा को बनाया गया है। दोस्तों इनकी नियुक्ति 1 दिसंबर 2021 को हुई थी और दोस्तों संबित पात्रा अगले 3 साल के लिए अध्यक्ष रहेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, इससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि दोस्तों कोई भी वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। भारत सरकार अधिनियम 1919 को एक और नाम से भी जाना जाता है, वह है तो दोस्तों भारत सरकार अधिनियम 1919 को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि दोस्तों मॉन्टेग्यू उस समय भारत के राज्य सचिव थे और दोस्तों चेम्सफोर्ड भारत के तत्कालीन वायसराय थे। आपको याद रखना है दोस्तों, भारत सरकार अधिनियम 1919 का एक्ट 1919 में पारित हुआ था, लेकिन दोस्तों यह 1921 में लागू हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, सन 1916 में कोलकाता में होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों होम रूल लीग की स्थापना लोकमान्य तिलक ने 28 अप्रैल 1916 को बेलगांव में की थी। और दोस्तों तो एनी बेसेंट ने भी होम रूल लीग की स्थापना की थी, लेकिन दोस्तों इन्होंने होम रूल लीग की शुरुआत सितंबर 1916 में मद्रास से की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस वर्ष में 26 जनवरी का दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था? तो दोस्तों 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था, क्योंकि दोस्तों 26 जनवरी 1930 को ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। आपको याद रखना है दोस्तों, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में हुआ था। आपसे ये भी पूछ सकता है दोस्तों कि लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, सती प्रथा का उन्मूलन किया था। तो दोस्तों सती प्रथा का अंत लॉर्ड विलियम बेंटिक ने राजा राम मोहन राय की मदद से की थी। दोस्तों यह एक्ट उन्होंने अठारह सौ उनतीस में पारित किया था। और दोस्तों आपको याद रखना है, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो दोस्तों भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। दोस्तों बी एन राव का पूरा नाम बेनगुल नरसिम्हा राव था। और दोस्तों ये आपको याद रखना है, बी एन राव एक प्रशासनिक सेवा अधिकारी थे जिन्हें संविधान सभा में संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया था। और दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। तो हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, इसलिए दोस्तों 26 नवंबर को संविधान दिवस भी मनाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो, तो दोस्तों मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को ढाका में हुई थी। दोस्तों ढाका को वर्तमान में बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को भी शेयर करें।